किस्मत और भाग्य मानव जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ऐसे में सप्ताह के प्रत्येक दिन को किसी देवी देवता को समर्पित किया जाता है, जिसके द्वारा कोई व्यक्ति कुछ खास टोटके या उपाय करके व्यक्ति अपनी किस्मत को सुधार सकता है। लेकिन ये ध्यान देना आवश्यक है कि इसमें विश्वास रखने के साथ सामग्री और उपाय का चुनाव सावधानीपूर्वक करना चाहिए। रविवार के दिन भी विशेष उपाय सुझाए गए हैं, जो इस प्रकार है। बिगड़े काम होंगे सही। यह एक प्रसिद्ध उपाय है जो शुक्रवार और रविवार के दिनों के लिए सुझाया जाता है। सफ़ेद आग की जड़ को गणेश की प्रतिमा स्थापित करने के बाद उस पर रखें और उस पर खीर का भोग चढ़ाएँ और ओम गम नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। यह उपाय उन लोगों के लिए मान्य हो सकता है जिनके काम बिगड़ रहे हैं और जो अपनी समस्याओं का समाधान खोज रहे हैं। यही नहीं, अगर आप कोई भी नया व्यापार शुरू कर रहे हैं पर कुछ कारणों से वो नहीं हो पा रहा है तो ऐसे में आप यह उपाय अपना सकते हैं। शादी में देरी होगी दूर, यह एक प्रसिद्ध उपाय है जो रविवार को किया जाता है। आपके विवाहित जीवन को सुखमय बनाने या शादी में हो रही देरी को ठीक करने के लिए शिवजी के मंदिर में जाकर आपको रुद्राक्ष की माला चढ़ानी चाहिए। रुद्राक्ष को शिवजी की अनुकृपा का प्रतीक माना जाता है और यह शक्ति और समृद्धि के प्रतीक माना जाता है। धन की समस्या होगी दूर। यह एक प्रसिद्ध उपाय है जो धन की समस्या को दूर करने के लिए सुझाया जाता है। रविवार के दिन आप एक या दस रुपए का सिक्का भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी के पास रख सकते हैं। इसके बाद ओम नमः भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। इस पूजा के बाद आपको उस सिक्के को अपनी तिजोरी में रखना चाहिए। इससे आपके पास हमेशा धन आता रहेगा।